हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। इस डिज़ाइन को आप ladies cardigan, ladies half jacket, girls top, frock, kurti, muffler, shawl, stole किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको 23 के मल्टीपल फंदे लेकर चार फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। 23 के मल्टीपल देखिए, आप इसमें 23 फंदे गिन लीजिए, फिर से 23, इस तरह से बार बार 23 23 फंदे गिनते जाइए और लास्ट में आपके चार फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है और आठ सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें कुछ सिलाइयाँ पहले उल्टी उल्टी बुननी होती हैं, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं पचास फंदे, तेईस के मल्टीपल करके और चार फंदे एक्स्ट्रा। फंदे डालने के बाद सीधी साइड से भी उल्टी और उल्टी साइड से भी उल्टी सिलाइयाँ बनाते हुए यहाँ पर मैंने ये आठ सिलाइयाँ बनाई हुई हैं। इसमें आप छः, आठ या दस, दस सिलाइयों तक आप इसमें बुन सकती हैं। जितनी चौड़ी आपको नीचे से इसकी ये पट्टी चाहिए उतनी ही सिलाइयाँ आप इसमें बुन सकती हैं। तो यहाँ पर मैंने इसमें छः सिलाइयाँ बनाई हुई हैं और यहाँ पर मैंने ये आठ सिलाइयाँ बुन ली हैं। तो ये आपकी अपनी मर्जी होगी कि आप यहाँ पर छः सिलाइयाँ, आठ सिलाइयाँ या दस सिलाइयाँ जितनी बनाना चाहो उतनी बना लीजिए। उसके बाद डिजाइन की यहाँ से पहली सिलाई है और सीधी साइड है, तो ध्यान दीजिए कि पहली सिलाई कैसे बनेगी। तो ये देखिए, पहला फंदा इसका एस्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। अब एस्टिच के बाद यहाँ से हमारा डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो एस्टिच के बाद दो फंदे उल्टे, देखिए एक और ये दो। अब धागे को पीछे करेंगे और ये देखिए तीन फंदों को इस तरह से हल्का सा लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालेंगे और तीन फंदे का यहाँ पर एक फंदा बना देंगे। अब हम यहाँ पांच फंदे सीधे बनाएंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब देखिए यहाँ पर हमने जो तीन फंदे का एक फंदा बनाया तो दो फंदे यहाँ कम हो गए थे।
इसके बाद ये पांच सीधे बनाने के बाद धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदे को ऐसे सीधा बना देंगे। तो देखिए जाली से एक फंदा बढ़ गया। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और एक फंदे को ऐसे सीधा बुनेंगे तो जाली से दूसरा फंदा बढ़ गया। जो फंदे हमने यहाँ पर कम किए वो हमारे यहाँ वापस से पूरे हो गए। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा यहाँ उल्टा बना देंगे। फिर धागे को पीछे की तरफ करेंगे, एक फंदा ऐसे सीधा बुन देंगे। फिर धागा अपनी तरफ लाएंगे, एक फंदे को सीधा बनाएंगे तो यहाँ हमारी जाली आ गई। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे और पांच फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। तो ये देखिए यहाँ पर हमने एक और ये दो जाली जो बनाई है उसके लिए हम यहाँ तीन का एक करेंगे। तो देखिए एक, दो और ये तीन, इन तीन फंदों में बैक साइड से सिलाई डालेंगे और तीन फंदे का एक फंदा हम यहाँ पर बना देंगे। फंदे टाइट हों तो इनको आप लूज ज़रूर कीजिए और फिर तीन फंदे का एक फंदा बना दीजिए। जो हमने जाली से फंदे बढ़ाए वो हमने यहाँ घटा दिए। स्टिच को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमने ये तेईस फंदे का डिजाइन बनाया है। अब इसी डिजाइन को बार बार रिपीट करते जाना है। तो दोबारा से डिजाइन को रिपीट कर रही हूँ, ध्यान से देखिएगा। दो फंदे ये उल्टे, फिर हम धागे को पीछे करेंगे, तीन फंदों को इस तरह से लूज करेंगे, आगे से सिलाई डाल के तीन फंदे का यहाँ एक फंदा बना देंगे। फिर पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। धागे को अपनी तरफ लेकर आएंगे, एक फंदा सीधा बना देंगे तो जाली से एक फंदा बढ़ गया। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदे को सीधा बुन देंगे तो यहाँ जाली से दूसरा फंदा बढ़ गया। धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे, एक फंदा ये सीधा, धागा अपनी तरफ करके इस एक फंदे को सीधा बनाएंगे तो जाली से एक फंदा आ गया। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे और पांच फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब देखिए यहाँ पर हमने एक और ये दो जाली बनाई है, उसके लिए यहाँ तीन फंदे का एक फंदा बनाएंगे। तो तीन फंदों को इस तरह से हल्का सा लूज करेंगे और बैक साइड से सिलाई डाल के तीन फंदे का यहाँ एक फंदा बना देंगे। फंदे टाइट होते हैं इसलिए इनको लूज ज़रूर कर लीजिए। अब तीन का एक किया तो दो फंदे यहाँ कम हो गए जो हमने जाली से बढ़ाए थे। आपके जितने भी फंदे हों यही तेईस तेईस फंदे का डिजाइन आप इसमें बार बार रिपीट करते जाइए और लास्ट में आपके तीन फंदे बचेंगे, इनको उल्टा ही बना दीजिए। तो पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। अब देखिए जो फंदे हमने इस साइड पर उल्टे बनाए हैं वो हम उल्टी साइड पर सीधे बुनेंगे, जो सीधे हैं उनको हम यहाँ उल्टा बनाएंगे। तो ध्यान से देखिएगा, स्टिच है हमारा, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। धागे को पीछे करेंगे, दो फंदे ये सीधे, एक दो, धागा अपनी तरफ करेंगे और दस फंदे अब उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और ये दस। अब धागे को पीछे करेंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे, फिर धागा अपनी तरफ और दस फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और ये दस। तो ये देखिएगा स्टिच को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमने ये तेईस फंदे का डिजाइन बनाया है। दो सीधे, दस उल्टे, एक सीधा और दस उल्टे। अब इसी डिजाइन को बार बार रिपीट करते जाना है। तो देखिए दो फंदे सीधे, एक और ये दो, फिर धागा अपनी तरफ और दस फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और ये दस। फिर धागे को पीछे करेंगे और एक फंदा ये सीधा, धागे को अपनी तरफ लाएंगे और दस फंदे उल्टे बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच, छ, सात, आठ, नौ और ये दस। अब देखिए आपके जितने भी फंदे हों, यही तेईस तेईस फंदे का डिजाइन बार बार बनाते जाइए। लास्ट में आपके तीन फंदे होंगे, दो फंदे सीधे और एस स्टिच को उल्टा बुन देंगे। तो ये देखिए दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई को ध्यान से देखिएगा, पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए। अब यहाँ से हम डिजाइन को शुरू करेंगे। तो एस स्टिच के बाद दो फंदे उल्टे, धागा पीछे करेंगे और यहाँ तीन फंदे का एक फंदा बनाएंगे। देखिए एक, दो और ये तीन, इन तीन फंदों को हल्का सा लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालेंगे और तीन फंदे का यहाँ एक फंदा बना देंगे। अब देखिए फिर से हमें यहाँ पर एक, दो, तीन और ये चार फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ करना है और इस एक फंदे को हम सीधा बना देंगे। तो यहाँ जाली आ गई। तीन का एक, चार फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ करके इस फंदे को सीधा बनाया तो जाली आ गई। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और अब हमारे यहाँ दो फंदे सीधे आएंगे, एक और ये दो। धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागे को पीछे करेंगे और इन दो फंदों को सीधा बुनेंगे, एक, दो। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को सीधा बना देंगे तो यहाँ जाली आ गई। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे और यहाँ हम चार फंदे सीधे बनाएंगे। देखिए एक, दो, तीन और ये चार। अब यहाँ तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे क्योंकि जाली से हमारे यहाँ दो फंदे बढ़ गए, एक, दो और ये तीन। इन तीनों को लूज करेंगे और बैक साइड से सिलाई डाल के तीन फंदे का यहाँ एक फंदा बना देंगे। अब एस्टीच के बाद यहाँ तक हमने तेईस फंदे का डिजाइन बनाया है। अब इसी को बार बार रिपीट करना है, तो ध्यान से देखिए, दो फंदे ये उल्टे, फिर धागा पीछे करेंगे, तीन फंदों को पहले लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालेंगे और तीन फंदे का यहाँ एक फंदा बना देंगे। फिर चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। धागे को अपनी तरफ करेंगे, इस एक फंदे को सीधा बनाएंगे तो एक फंदा बढ़ गया। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और इन दो फंदों को सीधा बना देंगे तो जाली से हमारा एक फंदा यहाँ और बढ़ गया। जो यहाँ कम होते हैं वो जाली से बढ़ जाते हैं। फिर धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, धागा पीछे। अब यहाँ दो फंदे हम सीधे बनाएंगे। धागे को अपनी तरफ करेंगे, इस एक फंदे को सीधा बुनेंगे तो यहाँ पर जाली से फंदा बढ़ गया। फिर से धागा अपनी तरफ और अब हम चार फंदे सीधे बना देंगे, एक, दो, तीन और ये चार। अब ये जो तीन फंदे हैं इन तीनों को ऐसे लूज करेंगे, बैक साइड से सिलाई डालेंगे और तीन फंदे का एक फंदा यहाँ बना देंगे। आपके जितने भी फंदे हों यही तेईस तेईस फंदों का डिजाइन बनाते जाएंगे और लास्ट के तीन फंदों को उल्टा बुन देंगे। तीन सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी चौथी सिलाई और उल्टी साइड पर। चौथी सिलाई पर आपको जो फंदे सीधे और उल्टे हैं वो बिल्कुल क्लियर नज़र आने शुरू हो जाएंगे। तो जहाँ पर आपको सीधे उल्टे जैसे दिखें वैसे बनाते हुए फोर्थ सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, चार सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई और ये जो इसमें कटाव बनता है इस डिजाइन में ऑटोमेटिक बनता चला जाएगा जब हम इस डिजाइन को आगे आगे बुनते जाएंगे। तो पांचवी सिलाई है और सीधी साइड है, इसे आप ध्यान से देखिए। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए। अब यहाँ से हम डिजाइन को शुरू करेंगे। तो एस्टिच के बाद दो फंदे उल्टे, धागा पीछे करेंगे और तीन फंदों को हल्का सा लूज करेंगे। आगे से सिलाई डालेंगे और इन तीन फंदों का यहाँ एक फंदा ऐसे बना देंगे। अब यहाँ पर हमें तीन फंदे सीधे बनाने हैं। देखिए एक, दो और ये तीन। अब धागे को अपनी तरफ करेंगे और इस फंदे को सीधा बुनेंगे। यहाँ पर जो हमने तीन का एक करके दो फंदे घटाए, एक जाली यहाँ आ गई। धागा अपनी तरफ करेंगे और इन तीन फंदों को सीधा बुनेंगे, एक, दो और ये तीन। अब धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा ये बीच वाला उल्टा बना देंगे, फिर धागा पीछे और इन तीन फंदों को सीधा बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ करेंगे और एक फंदे को सीधा बनाएंगे तो एक जाली आ गई, फिर धागा अपनी तरफ और तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। अब देखिएगा इन तीन फंदों का एक फंदा बनाएँगे क्योंकि दो जाली हमारी यहाँ आ चुकी हैं। तो इन तीनों फंदों को ऐसे लूज करेंगे और बैक साइड से तीन फंदे का यहाँ एक फंदा बना देंगे। अब देखिएगा यहाँ से स्टिच को छोड़कर और यहाँ तक हमारा तेईस फंदे का डिजाइन बन गया है। इसी को बार बार रिपीट करना है। धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, तीन फंदों को पहले लूज करेंगे, आगे से सिलाई डाल लेंगे और तीन फंदे का यहाँ एक फंदा बना देंगे। तीन का एक करने से दो फंदे कम हो गए हैं। अब तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। धागे को अपनी तरफ करेंगे और एक फंदा सीधा बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और यहाँ तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, तीन फंदे ये सीधे। धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदे को सीधा बनाएँगे तो एक जाली आ गई, फिर धागा अपनी तरफ और तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। इन तीन फंदों को इस तरह से लूज करेंगे और बैक साइड से तीन फंदे का एक फंदा बना देंगे। लास्ट के तीन फंदे उल्टे आएँगे। पांच सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। छठी सिलाई है और उल्टी साइड है। छठी सिलाई पर आपको जो फंदे जैसे दिखें वैसे बना दीजिए, सीधे हैं तो सीधे और उल्टे हैं तो उल्टे। तो ये देखिए अब हमारी ये सातवीं सिलाई है और सीधी साइड है। सातवीं सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा कि कैसे बनेगी। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए। अब यहाँ से डिजाइन को शुरू करेंगे। स्टिच के बाद दो फंदे उल्टे, धागा पीछे करेंगे, तीन फंदों को हल्का सा लूज करेंगे और आगे से सिलाई डाल के तीन फंदे का यहाँ एक फंदा बना देंगे। अब ये दो फंदे सीधे, एक और ये दो, धागा अपनी तरफ करेंगे और इस एक फंदे को यहाँ सीधा बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार, धागा अपनी तरफ और एक फंदा ये उल्टा, फिर से धागा पीछे और चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ एक फंदे को सीधा बनाएंगे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और यहाँ दो फंदे सीधे, एक और ये दो। अब हमें यहाँ तीन फंदे का एक फंदा बनाना है, तो तीन फंदे को लूज करेंगे और बैक साइड से तीन का एक फंदा बना देंगे। ये स्टिच को छोड़कर यहाँ तक हमने तेईस फंदे का डिजाइन बनाया है। इसी डिजाइन को अब बार-बार रिपीट करना है। धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, तीन फंदों को लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालेंगे और तीन का एक फंदा यहाँ बना देंगे। फिर दो फंदे सीधे, एक और ये दो। धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ और यहाँ पर हम चार फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन और ये चार। धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, एक, दो, तीन और ये चार फंदे यहाँ सीधे बनाएंगे। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे तो एक जाली आ गई, फिर धागा अपनी तरफ और दो फंदे यहाँ सीधे बनाएंगे तो फिर से जाली से फंदा बढ़ गया। अब तीन फंदों को लूज करेंगे और बैक साइड से तीन का एक फंदा यहाँ बना देंगे। लास्ट के तीन फंदे उल्टे आएंगे। सात सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। आठवीं सिलाई है और इसकी उल्टी साइड है। जो फंदे आपको जैसे दिखाई दें वैसे बुनते हुए आठवीं सिलाई को आप कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से आठ सिलाइयों में ये डिजाइन ओवर हो जाता है। अब इन्हीं आठ आठ सिलाइयों को बार बार रिपीट करते जाना है। तो चलिए मैं आपको इसकी नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग बता देती हूँ ताकि इस डिज़ाइन को आगे रिपीट करने में आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। तो यहाँ से नौवीं सिलाई पर नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग है। जैसे हमने इसकी पहली सिलाई बुनी थी, ये वाली आठ सिलाइयाँ बुनने के बाद वही पहली सिलाई अब मैं यहाँ से एक बार फिर से बता रही हूँ, तो पूरी सिलाई को ध्यान से देखिए। एस्टिच को उतारिए या उल्टा बनाइए, यहाँ से डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो एस्टिच के बाद दो फंदे उल्टे, धागा पीछे करेंगे और तीन फंदों का यहाँ पर एक फंदा आगे की साइड से सिलाई डालकर बना देंगे। तो देखिए इस तरह से आगे से सिलाई डालिए और तीन का एक फंदा बना दीजिए। अब यहाँ पर आपको पांच फंदे सीधे बनाने हैं। देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब यहाँ पर तीन का एक करने से दो फंदे कम हो गए। उसके लिए धागा अपनी तरफ करेंगे और एक फंदे को सीधा बनाएंगे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और दूसरे फंदे को सीधा बना देंगे। तो देखिए दोनों तरफ यहाँ जाली आ गई, जो फंदे कम किए वो यहाँ जाली से बढ़ गए। जैसे यहाँ से पहली सिलाई से स्टार्टिंग हुई, सेम नौवीं सिलाई पर हो गई है। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करके एक फंदे को सीधा बुनेंगे। फिर धागा अपनी तरफ और पांच फंदे सीधे, एक, दो और ये देखिए तीन, चार और ये पाँच। अब यहाँ हम तीन फंदे का एक फंदा बनाएंगे क्योंकि जाली से दो फंदे बढ़ चुके हैं। तो बैक साइड से तीन फंदे का यहाँ एक फंदा ऐसे बना देंगे। टाइट हो तो इन्हें लूज जरूर कीजिएगा। अब एस्टिच के बाद यहाँ से यहाँ तक हमने तेईस फंदे का डिजाइन बनाया। इसी को बार बार रिपीट करना है। तो दोबारा से डिजाइन को रिपीट कर रही हूँ, ध्यान से देखिएगा। दो फंदे ये उल्टे, फिर धागा पीछे, तीन फंदों को लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालेंगे और तीन का एक फंदा बना देंगे। फिर हम पांच फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा सीधा बनाया तो एक फंदा जाली से बढ़ गया। फिर धागा अपनी तरफ, दूसरे फंदे को सीधा बनाया तो जाली से एक फंदा यहाँ आ गया। तो यहाँ हमारे फंदे बराबर होते चले जाते हैं। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब देखिएगा यहाँ पर हमें एक फंदा पहले सीधा बुनना है, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदे को सीधा बनाया तो एक जाली आ गई। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, पांच फंदे सीधे बनाएंगे तो यहाँ दूसरी जाली हमारी आ जाएगी। तो देखिए दो, तीन, चार और ये पाँच। अब इन तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे। तो तीनों फंदों को पहले लूज करेंगे, फिर बैक साइड से सिलाई डालकर तीन फंदे का यहाँ एक फंदा बना देंगे। आपके जितने भी फंदे हों यही तेईस तेईस फंदे का डिजाइन बार बार बनाते जाइए और लास्ट के तीन फंदों को आप उल्टा बना दीजिए। तो यहाँ पर ये नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग हो गई है। उल्टी साइड पर आपको जो फंदे जैसे दिखेंगे वैसे ही बना देने हैं। जब आप बार बार इन्हीं आठ आठ सिलाइयों को रिपीट करेंगी तो ये देखिए इस तरह से आपका बहुत ही प्यारा सा ये डिजाइन बनता चला जाएगा।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.